नमस्कार, स्वागत है आपका ऑफिशियल ठिकाना में। मैं हूँ सुष्मिता सिंह। McD की Coffee आप सभी बहुत मज़े से पीते होंगे, लेकिन क्या आपको पता है कि McDonald's को अपनी एक गलती की वजह से चुकाने पड़े थे 6 लाख डॉलर, यानी कि करीब 4 करोड़ रुपए। ये कहानी आपको बताएँगे, लेकिन उससे पहले आपको बता दें कि हमारे चैनल को Subscribe करना और लाइक करना ना भूलें। 27 फरवरी 1992 को न्यू मैक्सिको के अल्बुकर्क की 79 साल की स्टेला लिबेक ने एक स्थानीय McDonald's रेस्टोरेंट की Drive-thru विंडो से Coffee का ऑर्डर दिया। लिबेक अपने पोते की टोयोटा की पैसेंजर सीट पर बैठी हुई थी, जिसमें कप होल्डर्स नहीं थे, और उनके पोते क्रिस ने कार पार्क की ताकि लिबेक उसकी Coffee में क्रीम और चीनी मिला सके। लिबेक ने Coffee के प्याले को अपने घुटनों के बीच रखा और ढक्कन के दूर वाले हिस्से को अपनी ओर खींच लिया, जिसकी वजह से Coffee उनके ऊपर ही गिर गई। पूरी की पूरी Coffee उनके ऊपर गिरने से उनको गहरे जख्म हुए, गहरे बर्न्स हुए। लिबेक ने स्वेट पैंट पहन रखा था, उन्होंने Coffee को पूरी तरीके से एब्जॉर्ब कर लिया और उससे उनकी त्वचा बुरी तरीके से जल गई। Coffee को 180 से 190 डिग्री के बीच गर्म किया गया था, जिस वजह से उनकी इंजरीज बहुत ज़्यादा हुई। इस प्रकार कुख्यात McDonald's के हॉट Coffee मामले की कहानी शुरू हुई। घटना के बाद लिबेक को अस्पताल ले जाया गया, जहां ये निर्धारित किया गया कि उनकी त्वचा के 6% पर थर्ड डिग्री बर्न्स थे और 16% में कम जला हुआ हिस्सा था। इसके बाद उन्हें स्किन ग्राफ्टिंग के दौरान वो 8 दिनों तक अस्पताल में रखी गई। इस अवधि के दौरान, इस पूरे टाइम ड्यूरेशन के दौरान लिबेक ने 20 पाउंड यानी कि उनके शरीर के वजन का लगभग 20% खो दिया और उन्हें 83 पाउंड तक कम कर दिया। जब लिबेक का मेडिकल बिल दस हज़ार डॉलर से ऊपर हो गया तो उन्होंने McDonald's से संपर्क किया और रीइंबर्समेंट करने के लिए McDonald's से कहा। लिबेक की बेटी जूडी एलन ने मामले के बारे में 2013 की एक डॉक्यूमेंट्री में कहा कि उन्हें विश्वास नहीं हो रहा था कि स्पिल्ड Coffee से इतना नुकसान कैसे हो सकता है। उन्होंने बताया कि उन्होंने McDonald's को एक चिट्ठी लिखकर Coffee के टेम्परेचर की जांच करने की बात की और साथ ही मेडिकल बिल्स का भुगतान यानी कि मुआवजा देने के लिए उनसे कहा, जिसके बाद McDonald's ने उन्हें 800 डॉलर की पेशकश की, जो लिबेक को स्वीकार नहीं हुआ क्योंकि उनके अनुसार उनके इलाज में बहुत ज़्यादा पैसा लग चुका था। इसी दौरान लिबेक ने एक वकील से कांटेक्ट किया। अदालत से बाहर सेटलमेंट के सारे प्रयास विफल होने के बाद लिबेक ने McDonald's पर एक सौ पच्चीस हज़ार डॉलर का मुकदमा दायर किया। ये बहुत बड़ा अमाउंट था, जिसमें उन्होंने शारीरिक और मानसिक दर्द, पीड़ा और जीवन के आनंद के नुकसान का दावा किया। कोर्ट में ट्रायल के दौरान लिबेक के सर्जन ने जूरी को बताया कि अगर उस तापमान पर लिक्विड कुछ सेकंड से ज़्यादा समय तक त्वचा के साथ कांटेक्ट में रहता है तो ये बहुत ही सीरियस बर्न्स दे सकता है, सीरियस बर्न्स का कारण बन सकता है।
यदि आप भाग्यशाली हैं तो ये सेकेंड डिग्री बर्न्स हो सकते हैं, लेकिन अगर आप भाग्यशाली नहीं हैं तो इससे कहीं ज़्यादा आपको ख़तरा भुगतना पड़ेगा। आपको स्किन ग्राफ्टिंग और सर्जरी के लिए थर्ड डिग्री या फुल थिक बर्न मिलेगा। अदालत में ट्रायल के दौरान ये पता चला कि McDonald's जानता था कि उनकी कॉफ़ी को इस तापमान पर गर्म करना ख़तरनाक हो सकता है, लेकिन उन्होंने इसे वैसे ही सर्व किया क्योंकि इससे उनके पैसे बच रहे थे। जब आप ऐसी कॉफ़ी परोसते हैं जो पीने के लिए बहुत ज़्यादा गर्म होती है तो एक व्यक्ति को अपनी कॉफ़ी पीने में ज़्यादा समय देना पड़ता है, जिसका मतलब ये है कि McDonald's को कॉफ़ी के उतने मुफ्त रिफिल नहीं देने होंगे। इससे उनका फ़ायदा हो रहा था। इसके बाद Fast food chain की इस नीति के कारण ही जूरी ने McDonald's हॉट कॉफ़ी मामले में छह सौ चालीस हजार डॉलर का हर्जाना लगाया। बहरहाल इस घटना के बाद से McDonald's ने कॉफ़ी को वार्निंग के साथ देना शुरू कर दिया। हालांकि इस मामले में कई मतभेद भी सामने आए। कुछ ने महिला का पक्ष लिया तो कुछ का कहना था कि कॉफ़ी तो गर्म ही होती है, उन्हें सावधान रहने चाहिए था। ये सब उन्होंने अपने फाइनेंशियल गेन्स के लिए किया। इस बारे में आपकी क्या राय है, हमारे कमेंट सेक्शन में अपने कमेंट्स के जरिए बताना ना भूलिएगा। फिलहाल के लिए इतना ही, दीजिए इजाज़त, नमस्कार।